My dear students, today our topic is division. आज हम Division के बारे में समझेंगे। सबसे पहले हम Division के टर्म्स समझते हैं। Okay, the number which divide is called divisor. मतलब जिस नंबर से हम डिवाइड करते हैं उसे हम Divisor बोलते हैं। The number that is divided is called dividend. जिस नंबर से, जिस नंबर को हम डिवाइड करते हैं उसे हम बोलते हैं dividend. The number of times the divisor is contained in the dividend is called quotient. मतलब Divisor जितने बार Divident को सॉल्व करता है उसे बोलते हैं Quotient. ठीक है। The left over number is called the remainder. जो लास्ट में बच जाता है, लेफ्ट हो जाता है, उसे हम Remainder बोलते हैं। ओके, देखते हैं कैसे। अब देखिए 18 को डिवाइड कर रहे, 18 को 4362 से डिवाइड करना है और हमारा यहाँ पे आंसर क्या निकला है 242 और बचा क्या है हमारा 6 लेफ्ट हुआ है। ठीक है, तो हमने 18 से डिवाइड किया तो 18 क्या हमारा Divisor, जिसको हम डिवाइड कर रहे हैं वो हमारा Dividend, और जो हमारा आंसर निकला है वो क्या हमारा Quotient, और जो बच गया लास्ट में वो क्या हमारा Remainder. ओके, यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम आगे देखते हैं। अब नेक्स्ट हमें क्या करना है, फाइंड द Dividend. Dividend को Dividend निकालना है। ओके, जब हमारे पास Divisor, Quotient और Remainder दिया हुआ है तो सबसे पहले Dividend का formula क्या होता है, quotient multiply divisor plus remainder. तो Dividend इक्वल्स टू Quotient क्या हमारा 8352, Divisor क्या हमारा two two hundred thirty six plus remainder क्या है हमारा 158। ओके, तो सबसे पहले हम Quotient को Divisor से मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई किया हमने तो हमारा क्या आ गया ये nineteen lakh seventy one thousand seventy two. Okay, फिर हम क्या करेंगे 158 Remainder को इसमें ऐड कर देंगे। हमने ऐड किया तो हमारा क्या आ गया nineteen lakh seventy one thousand two hundred thirty. तो हमारा Dividend क्या आ गया nineteen lakh seventy one thousand two hundred thirty. Okay, अब देखते हैं नेक्स्ट, पढ़ते हैं next question. Write down the greatest number of 7 digit and divide it by smallest number of 3 digit. इसमें क्या करना है, जो 7 डिजिट की ग्रेटेस्ट नंबर है उसे हमें 3 डिजिट की स्मॉलेस्ट नंबर से डिवाइड करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं ग्रेटेस्ट 7 डिजिट नंबर क्या होती है। ग्रेटेस्ट 7 डिजिट नंबर ninety nine lakh ninety nine thousand nine hundred ninety nine और स्मॉलेस्ट 3 डिजिट नंबर क्या होती है 100। तो हम क्या करेंगे, इस डिजिट को 100 से डिवाइड करेंगे। आइए करते हैं। अब 100 को इससे डिवाइड करते हैं तो 3 डिजिट्स का है तो यहाँ पे भी 3 डिजिट में करेंगे तो 109 जा 900। ओके, अब इसमें से सब्सट्रैक्ट करेंगे, नाइन में से जीरो, नाइन, ऊपर से नाइन। अब हंड्रेड नाइन्टी नाइन में नहीं जाएगा तो ऊपर से हम क्या लेंगे, नाइन लेंगे, ठीक है। फिर हंड्रेड नाइन जा नाइन हंड्रेड, ओके। फिर इसमें से सब्सट्रैक्ट करेंगे तो नाइन्टी नाइन आ जाएगा, फिर ऊपर से हम नाइन लेंगे, ओके। फिर जाएगा ये हंड्रेड नाइन जा नाइन हंड्रेड, ठीक है। फिर नाइन्टी नाइन आ जाएगा सब्सट्रैक्ट करके, फिर ऊपर से हम नाइन लेंगे, ओके। फिर नाइन जा नाइन हंड्रेड में गया, ठीक है। फिर सब्सट्रैक्ट क्या बचा, नाइन्टी नाइन, फिर हम ऊपर से नाइन लेंगे, ठीक है। फिर नाइन जा हंड्रेड नाइन जा नाइन हंड्रेड में गया दोबारा, फिर सब्सट्रैक्ट करके नाइन्टी नाइन बचा, ओके। इसके बाद हम क्या करेंगे, नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन में नहीं जाएगा, अब ऊपर भी कुछ नहीं है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पॉइंट लगा देंगे और यहाँ जीरो लगा देंगे। पॉइंट लगाने के बाद यहाँ हम कितनी भी जीरो लगा सकते हैं, ठीक है। तो हंड्रेड नाइन जा नाइन हंड्रेड, फिर क्या बचा आपका नाइन जीरो, ठीक है। अब एक और जीरो लगा सकते हैं पॉइंट लगाने के बाद हम, फिर नाइन जा नाइन हंड्रेड, तो यहाँ पे क्या हुआ, ये खत्म हो। तो हमारा आंसर क्या आया, nine ninety nine thousand nine hundred ninety nine point ninety nine. क्या आया, ninety nine thousand nine hundred ninety nine point ninety nine. Okay, यही हमारा जो चैप्टर है वो खत्म होता है। Thank you.